भई रहामा जारी नेपाल टेलिकम रूपन देही सुपर लिग क्रिकेट प्रत्योगितामा शुक्रबार भएको डिवीजन बी को खेलमा प्रोफेशनल मास्टर्स एगार विजाई भएको छो लुम्बिनी साक्यान लाई 3-28 रन को विशाल रन अंतरले पराजित गर्दे जित निकाले को हो लिग को इतिहास मा एटी ठुलो रन अंतरले हार जित भएको योग पहिलो पठाखो जिदार्तरंग सालामा टस जीतेर बैटिंग गरे को प्रोफेशनल ले निर्धारित पचास ओभर को खेलमा नव विकेट को छती मा चार से अठार रन को विशाल योग फल बनाए उसका लागी उक्त योगफल बनावन दिलसाहा अली ले एक से बयालिस रन को योगदान दी देस्ते शचिन राजपरले उन्चालिस अजय रसाई नीले बतिस जुचेंद रसाहा नीले एक तिस आदित्य तिरपाटि ले तिस इमरान पठानले नट आउट 28 र इमरान खानले 24 रन चोड़ बॉलिंग मा लुम्बिनी का इमरान अहमत चाजाओ दिन अंसारी एजाज खानले समान दुईदुई तथा राहुल गिरी रुपेश बस्यागरा आसिस लोहनी ले एक एक विकेट लिये प्रति उतर मा चार से अठार रन को विजाई लाच्या पचाएको लुम्बिनी ले बिस दसमलाव चार उफर मा समय विकेट गुमाओ दे नब ब्यारन में समेटियो उसका लागी रुपेश बस्यागरा ले तीसर अफजल हुशेन ले तीरर रन बनाय पनी अन्या बैश्मैन ले दोहरो रन जोना सकेनन लुम्बिनी लाई सस्ते मा रोगन बलिंग मा प्रोफेशनल का दिनेस अग्रवाल ले पांस तथा इमडान पठान ले चार विकेट लिय प्रोफेशनल का दिलसाद अली मैन अफ्ट मैस खोसित भई 1000 रुपई या बाठ प्रस्क्रित भई को आयोजक सक्ता रुपन देही क्रिकेट शनका उपादक्षेवं प्रत्योगिता का सम्योजक धिराजादी कारी ले बताए 4-3-3 गते सम्वच अन्यें प्रत्योगितामा ए डिवीजन का आठ रब डिवीजन का बारा गरी विश टीम को सहवागीता रहने शवप्रत्योगितामा विजेताले 1 लाख रुपई या र ट्रोफि तथा उपविजेताले 50,000 र ट्रोफि प्राप्त गर्डेशन प्रत्यों गितामा मैन अफ्ती स्रीज ले 15,000 रुपया बेश्ट बेश्ट मैन ले बेश्ट बॉलर र उदैमान खेलाडी रे जनहे 5,000 रुपया तथा प्रत्य खेलको मैन अफ्त मैस ले 1,000 रुपया प्राप्त गने शन